Hello Dosto, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों यह है termite और यह है wood borer, जो कि दोनों ही लकड़ी को बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं, फर्नीचर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। लेकिन इनका जो ट्रीटमेंट होता है वो अलग अलग तरीके से होता है और इसकी पहचान कैसे करें ये सबसे बड़ा सवाल है। देखिए, लकड़ी को डैमेज तो दोनों ही करते हैं, लेकिन जो दीमक होती है वो जमीन से आती है और बाहर से उड़कर भी आती है, और सबसे पहले अपनी जो कॉलोनी बनाती है वो दीवारों के अंदर लकड़ी के आसपास बनाती है। और इसको सिंपल पहचानने का तरीका यह है कि ये व्हाइट कलर के छोटे छोटे कीड़े होते हैं जो कि लकड़ी के आसपास आपको नजर आ जाएंगे, लकड़ी को खाते हुए आपको मिल जाएंगे और बहुत ज्यादा ये डैमेज करते हैं लकड़ी को और काली काली मट्टी बनाते हैं चारों तरफ। ये पहचान है termite की, जो कि आपको ट्यूब के थ्रू भी दीवारों के ऊपर नजर आ जाएगी कहीं भी, और जहां लकड़ी खराब करते हैं उसके आसपास की जगहों पर ये लाइन बनाकर आपको ब्लैक कलर की मट्टी आपको इस तरह की नजर आ जाएंगी। लेकिन जो wood borer होते हैं इसकी सिंपल पहचान है, लकड़ी के अंदर आपको छेद नजर आएंगे छोटे छोटे, एक एक एम एम, दो एम एम, तीन एम एम के छोटे छोटे छेद नजर आएंगे और उसके अंदर से येलो कलर का पाउडर निकलता हुआ नजर आएगा। अगर आपकी लकड़ी से येलो कलर का पाउडर निकल रहा है या हल्का ब्राउन कलर का पाउडर निकल रहा है तो आप समझ लीजिए आपकी लकड़ी के अंदर wood borer है। तो इन दोनों के ट्रीटमेंट अलग अलग हैं। Termite ट्रीटमेंट कैसे होता है और कौन सा केमिकल इसके लिए सबसे बेस्ट है, इससे रिलेटेड मैंने छह सात वीडियो ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड की हुई है, आप जाकर उन्हें देख सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग wood borer से परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होने वाली है। इसलिए आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। और वैसे भी दोस्तों इस चैनल के ऊपर बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड की हुई है पेस्ट से रिलेटेड जो घरों के अंदर हो जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों wood borer का ट्रीटमेंट करने से पहले आपको इस बात की जानकारी का होना बहुत ज़रूरी है कि आपके घर के अंदर wood borer आया कहां से, या आपके घर में अटैक इसने कैसे किया। इसके दो रीज़न हो सकते हैं। एक रीज़न तो ये कि आपने जिस कारपेंटर से या जिस वुड की शॉप से आपने सामान लिया है वहां पर पहले से ही wood borer था लकड़ी के अंदर, और उसने उसका कोई फर्नीचर बनाया और उसके ऊपर पॉलिश करके आपको दे दिया, और वो आपके घर के आने के बाद इन्फेस्टेशन चालू हो गया। अब इन्फेस्टेशन ऐसा है कि जरूरी नहीं कि उसी टाइम स्टार्ट हो, क्योंकि जो wood borer होता है जो फर्नीचर के अंदर होता है वो दो साल से लेकर के पांच साल के बीच में कभी भी अंदर से उसके अंडे फूट सकते हैं और उनके अंदर से जो लार्वा निकलते हैं वो धीरे धीरे उस लकड़ी को खराब कर सकते हैं। एक तरीका तो यह है, और दूसरा तरीका यह है कि wood borer का जो बीटल होता है वो बाहर से आया उड़ के और वो आपकी लकड़ी के अंदर मॉइस्चर वाले टाइम में, जैसे कि बरसात का टाइम हो गया या गर्मी का टाइम हो गया, उसने वहां लकड़ी के पास आया और उसने वहां अंडे दे दिए थोड़ा सा कुरेद के, और उस अंडों से लार्वा निकले और वो धीरे धीरे आपकी लकड़ी के अंदर फैलना चालू हो गए। तो ये दो तरीके होते हैं।
तो अब अगर फर्नीचर ही पहले से ख़राब आया है तो कोशिश ये करें कि जहां से भी आप फर्नीचर लें वो ब्रांडेड फर्नीचर लें, और या पहले अपने आप लकड़ी चूज करें और उसके बाद उस लकड़ी का प्रोसेसिंग करा के, प्रोसेसिंग कराने के बाद then आप उससे फर्नीचर बनाएं। ये सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन अब आजकल क्या हो गया, लोग कि बना बनाया सामान लाते हैं, अब उसमें पता नहीं चल पाता। जैसे कि अब मैं अब आपको बताऊं, मैं भी बनी बनाई ये टेबल लाया हूं, ये देखिए कितनी बुरी हालत है इसकी। ये तीन साल पहले मैंने टेबल ली थी, उस टाइम पे इसमें ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे इसकी पॉलिश छूटी और पॉलिश छूटने के बाद अब ये देखिए विजिबल होना शुरू हो गया। तो देखिए कितनी ख़राब हो रही है लकड़ी ये ये सब wood borer ने डैमेज की हुई है लकड़ी, लेकिन thank God अभी फ़िलहाल इसके अंदर नहीं है। तो एक तरीका तो यही है, आप लकड़ी अच्छी चूज़ करें। और दूसरा, अगर wood borer बाहर से उड़ के आया है मॉइस्चर के टाइम पे या गर्मी के टाइम पे, तो देखो उसका तो आप कुछ नहीं कर सकते। अब उसका तरीका है कि आप उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करें। अगर आपके घर में wood borer आ चुका है और इस तरह की आपको लकड़ी के अंदर छेद नज़र आ रहे हैं, तो इसका सबसे अच्छा सॉल्यूशन है बाइफेंथ्रिन। बाइफेंथ्रिन केमिकल का नाम है और इसे जो कंपनी बनाती है उस कंपनी का नाम है एफ एम सी, जो कि biflex ब्रांड नेम के साथ आपको ये केमिकल मिल जाएगा। और इस केमिकल का अमेजोन लिंक मैंने अपनी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके अमेजोन से भी इसको परचेस कर सकते हैं। आप इसे ले आइए और इसको पचास परसेंट बाइफेंथ्रिन यानी biflex और पचास परसेंट तारपिन का तेल, यानी अगर आपने सौ एम एल तारपिन का तेल लिया है तो सौ एम एल इसके अंदर biflex मिलाना है, अच्छे से मिक्स करना है और फिर इस सॉल्यूशन को सिरिंज के अंदर भरना है, जो कि आपको मार्केट से मिल जाएगी। और जहां जहां भी आपको फर्नीचर में छेद नजर आ रहे हैं उसके अंदर धीरे धीरे करके अच्छी तरीके से डालना है। ये मान के चलिए कि कम से कम एक दो दो सिरिंज तो एक होल में चली जाएं। ये ट्राई अच्छे से करिए आप। डालने के बाद फिर इन छेद को वुडन सीलेंट या फिर वुडन सीलेंट मिल जाए तो अच्छी बात है, अगर वो ना मिले तो फेविकोल डाल के अच्छे से भर दीजिए और दो तीन दिन के लिए इसको ड्राई कर लीजिए। इससे क्या होगा, जो भी लार्वा अंदर हैं बीटल्स के वो सब खत्म हो जाएंगे और लकड़ी आपकी wood borer free हो जाएगी। ये सबसे आसान तरीका है। देखिए wood borer के केमिकल जरूरी नहीं कि biflex ही यूज करें, इसके अलावा और भी केमिकल आते हैं, लेकिन उनके अंदर बहुत ज़्यादा स्मेल होती है और हेल्थ को बहुत ज़्यादा नुकसान देते हैं, तो इस वजह से मैं आपको उनकी सलाह नहीं दे रहा हूँ। biflex में स्मेल कम होती है और एक दो दिन के अंदर स्मेल खत्म हो जाती है इसकी, तो इसलिए मैं आपको इसकी सलाह दे रहा हूँ। तो ये आपको अमेजोन से मिल जाएगा और आप इसको इस तरह से यूज कर सकते हैं। ठीक है ना दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है, यूजफुल लगी है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।